Superior OS ROM का न्यू अपडेट आया है, Superior OS Extended ROM का। अरिजीत साहा की तरफ से ये बिल्ड है। लास्ट रिव्यू भी कंप्लीट जो कि किया हुआ था, अब उसके बाद ये अपडेट आया, तो इसमें भी हमें चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। कुछ चीज़ें न्यू ऐड हुई हैं जिनके बारे में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और जैसे कि इसका एनिमेशन भी काफ़ी अच्छा है और साथ ही साथ इसके अंदर कस्टमाइजेशन हमें काफ़ी देखने को मिल जाता है। तो आप वीडियो कंप्लीट देखना, जो चेंजेस हों सिर्फ उनके बारे में बताऊंगा। पिछला जो रिव्यू किया था उसमें कंप्लीट रिव्यू ऑलरेडी कर रखा हूँ। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि ये Superior OS Extended का ये अनऑफिशियल Android 13 बिल्ड है, अगस्त 2023 की सिक्योरिटी पे सेम है। कर्नल सनलाइट वाला है, पिछले में डीगल वर्जन 19 था। बाकी यहाँ पे सेलेनेक्स इन्फोर्सिंग मिल जाता है। क्यूएस पैनल जैसे कि बताया इसका काफ़ी स्मूथ है यहाँ पे रहने वाला है, तो ये आपको बिल्कुल स्मूथ मिल जाएगा। डाटा यूजेस पे पहले बैकग्राउंड नहीं था, सिर्फ एडिट पे था, लेकिन अभी डाटा यूजेस पे भी बैकग्राउंड देखने को मिल रहा है। और एडिट के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे सिर्फ एक टाइल हमें यहाँ पे OTG का ऑन the go जो, जो मिलता है यहाँ पे, ये टाइल यहाँ पे जो है फिलहाल न्यू देखने को मिलता है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के जो यहाँ पे सेटिंग्स है सेम है, और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी नॉर्मल ही यहाँ पे लैग रहता है। सॉरी, यहाँ पे थोड़ा सा मेरा लाइट चला गया था मेरे इधर और तुरंत ही आ भी गया, कोई दिक्कत नहीं। बाकी यहाँ पे एनिमेशन के बारे में अगर हम बात करें स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में, तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी लाइट ही लैग देखने को मिलने वाला है, भी बिल्कुल भी लैग नहीं है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में, तो ये भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और वॉल्यूम पैनल जो है यहाँ पे आपका सेम है, इसके अंदर हालांकि कोई चेंज नहीं हुआ है। और ऐप ओपनिंग जो एनिमेशन है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिल जाती है, जैसे कि आप देख सकते हो कोई दिक्कत इसके अंदर भी यहाँ पे नहीं है, ना ही यहाँ पे कोई चेंज हुआ है। तो ये आपका पहले जैसा ही रहने वाला है ये भी हमारा। और यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन मिल जाता है। और अब बात करते हैं कैमरे के बारे में, तो सेम कैमरा रहेगा, अपर्चर का और कैमरा गो का प्री इंस्टॉल, बाकी जी कैम आपको मैनुअली इंस्टॉल करना होगा। और इसके अंदर एफएम अभी फ़िलहाल नहीं मिलता, गैलरी नॉर्मल है, बट गूगल फोटो इंस्टॉल करोगे अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर में यहाँ पे जो है हमारा ओके गूगल का बग रहेगा, तो ये है। बाकी तो आपको जो है पहले जैसे मिल जाएगा और एफएम जैसे कि इसके अंदर नहीं है। एंड प्ले स्टोर सर्टिफाइड आता है, सेफ्टी नेट बिल्कुल पास है इसके अंदर में, बैंकिंग ऐप भी आराम से यूज़ कर पाओगे। और जो वॉलपेपर स्टाइल है यहाँ पे आपको सेटिंग में तो कोई चेंज नहीं मिलता, बट न्यू वॉलपेपर काफ़ी सारे इसके अंदर में ऐड कर दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ये कुछ वॉलपेपर हैं जो कि न्यू देखने को अभी यहाँ पे मिलते हैं। बाकी सेटिंग में कहीं कोई चेंज नहीं हुआ है। लॉन्चर में भी इसी तरीके से ना के बराबर ही चेंज आपको मिलेगा, जितनी भी सेटिंग्स मिल रही है उनमें किसी में कोई चेंज नहीं हुआ है। सिर्फ यहाँ पे जो लास्ट में मिसलेनियस में सजेशंस जो दिया गया है ये आपको न्यू मिल जाता है, बाकी कोई चेंज नहीं है। कॉलिंग के अंदर कैरियर वीडियो कॉल का बग अभी भी आपको मिलेगा, वाईफाई कॉलिंग का बग मिलेगा, एंड प्रॉक्सिमिटी सेंसर जो इसका है काम कर रहा है, एंड कॉल रिकॉर्डिंग का भी बग है जो कि काम नहीं करता।
और ब्लूटूथ डिवाइस लेकिन मीडिया कॉलिंग दोनों पे अच्छे तरीके से काम कर रहा है, उस पर कोई भी दिक्कत हमें नहीं मिलता। और बैटरी बैकअप देखोगे तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद एटी सेवन परसेंट मिला है, पिछले में एटी एट परसेंट था। और अब चार्जिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे 65 परसेंट चार्ज होने में थ्री आवर ट्वेंटी फाइव मिनट के करीब का टाइम लगा। ओरिजिनल चार्जर के साथ ही ये चार्ज किया हूँ। एंड यहाँ पे बैटरी ड्रेन देखें तो 71 परसेंट था नाइट में और मॉर्निंग में 68, यानी कि 3 परसेंट का जो है नाइट में यहाँ पे मुझे ड्रेन देखने को मिला है इसके अंदर में। बाकी अब चलते हैं सेटिंग्स की तरफ। तो सुपीरियर लैब में सबसे पहले तो यहाँ पे थीम्स के अंदर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ इस अपडेट में, जो जैसा पहले था उसी तरीके से सब कुछ यहाँ पे रहने वाला है, यहाँ पे कुछ भी न्यू नहीं है। लेकिन स्टेटस बार के अंदर चेंज हुआ, यहाँ पे क्लॉक एंड डेट अब ऐड कर दिया गया। इसमें सिर्फ बैकग्राउंड जो चिप दिया गया वही पहले था, बाकी सारे ऑप्शंस यहाँ पे न्यू है। क्लॉक एंड डेट की सेटिंग्स भी न्यू है और ये जैसे कि पहले नीचे हुआ करता था अब इसी में ऐड हो गया है। क्लॉक जो फॉन्ट स्टाइल है वो भी आप चेंज कर पाओगे, स्टेटस बार पे जो क्लॉक मिल रही है उसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर पाओगे। एंड यहाँ पे कलर भी अगर आप चेंज करना चाहते हो तो वो भी आप चेंज कर पाओगे। तो ये पूरा आपको यहाँ पे न्यू मिल जाता है, बैकग्राउंड को छोड़ दे तो। बाकी कलर के लिए भी जैसे कि यहाँ पे हमें मिल जाता है, तो ये जो है यहाँ पे रहेगा। और नीचे फिर कंबाइंड सिग्नल आइकन न्यू है, इससे जैसे कि सिग्नल आइकन अभी हमारा हाइड हुआ पड़ा है, इसको जैसे ही हम ऑफ करेंगे सिस्टम यूआई रिस्टार्ट होगा और उसके बाद जो है हमारा सिग्नल आइकन शो करने लग जाएगा। तो इस तरीके से ही आपका कंबाइंड सिग्नल आइकन काम करता है। तो ऑफ हो चुका है, अब सिग्नल आइकन भी शो कर रहा है। तो ये एक चेंज यहाँ पे है। और फिर नीचे में यहाँ पे बैटरी स्टाइल के अंदर जो है बैटरी स्टाइल तो सेम है, बट इसके अंदर लास्ट में कलरफुल सर्कल बैटरी आइकन जो है ये यहाँ पे न्यू देखने को आपको मिलेगा। और नीचे फिर यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। और अगर चलते हैं क्विक सेटिंग्स में तो यहाँ पे भी ऊपर में तो कहीं कोई चेंज नहीं हुआ है, बट यहाँ पे क्लॉक फॉन्ट साइज़ जो दिया गया है यहाँ पे और क्यूएस हेडर साइज़ जो है ये दोनों आपको न्यू देखने को इसके अंदर मिल जाएंगे। और नीचे में फिर क्विक सेटिंग्स जो यूआई दिया गया है यहाँ पे एंड्रॉइड 11 वाला ये न्यू है, क्यूएस स्टाइल शेप भी यहाँ पे न्यू है। बाकी टाइल लेआउट पहले पूरा ओपन सेटिंग हुआ करता था, अब इस तरीके से फोल्डर में देखने को मिलता है। एंड नीचे जो टाइल एनिमेशन है पहले नहीं था, अब टाइल एनिमेशन भी मिलता है। बाकी और कोई चेंज यहाँ पे नहीं है। एंड बटन के अंदर में कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। नेविगेशन भी, नेविगेशन बार जो है इसकी भी सेटिंग्स पूरी सेम है, इसके अंदर भी हमें कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता। जेस्चर ये भी जो है पूरा सेम रहने वाला है। और लॉक्सिन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे लॉक्सिन भी जो है पूरी तरीके से सेम है, कोई चेंज यहाँ पे भी नहीं हुआ, ये भी जो है पूरा सेम है। एंड पावर मेन्यू ये भी जो है सेम रहने वाला है। नोटिफिकेशन की बात करें तो नोटिफिकेशन के अंदर में यहाँ पे बस एओडी कस्टमाइजेशन था इस जगह पे, जो कि अब मिसलेनियस के अंदर मूव हो गया यहाँ से। बाकी और कोई चेंज यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलता। फिर आता है मिसलेनियस, जिसके अंदर एम जैसे कि एओडी कस्टमाइजेशन यहाँ मूव हो गया बताया आपको। एंड नीचे यहाँ पे टोस्ट एनिमेशन न्यू है। ऑलवेज शो टाइम जो दिया गया ये न्यू मिल जाता है मीडिया प्लेयर के लिए, तो ये इसके अंदर आपको दो ऑप्शन यहाँ पे न्यू मिलेंगे चेंज। एंड बाकी फिर यहाँ पे नीचे जितने भी मिल रहे हैं सब पहले वाले हैं, अभी भी एंड्रॉइड पे एनिमेशन इसके अंदर काम नहीं करता है। नेटवर्क एंड इंटरनेट में कोई चेंज नहीं है।
कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर कास्ट वर्किंग है, यहाँ पे भी कोई चेंज नहीं हुआ है। डिस्प्ले के अंदर जाते हो तो यहाँ पे आपको जो है लॉकिंग में एक चेंज मिलेगा कि double tap to check phone अब आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। ये वर्किंग है, बिल्कुल काम कर रहा है। एंड नीचे फिर आते हो तो यहाँ पे फिर किसी में कोई चेंज नहीं रहने वाला है। और ऐप्स के अंदर जाते हो तो ऐप्स के अंदर भी कोई चेंज नहीं है, पैरेलल स्पेस गेम्स वैसे सब आपका सेम है। लॉन्चर लॉन्चर भी, बैटरी के अंदर भी सेटिंग में कोई चेंज नहीं हुआ है, सेम ही रहने वाली पूरी की पूरी सेटिंग्स यहाँ पे। और साउंड एंड वाइब्रेशन की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे भी ऊपर में किसी में कोई चेंज नहीं हुआ है। और नीचे यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे अभी कोई चेंजेस नहीं मिलता है। और अब चलते हैं सिक्योरिटी की तरफ, तो सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे ऐप लॉक मिल जाता है जिसमें आपको सिस्टम एप्लीकेशन बिल्कुल सपोर्टेड मिलते हैं और ऐप भी आप यहाँ से आराम से हाइड कर पाओगे, तो यहाँ कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं मिलेगा। और ये रोम के अंदर जो सेटिंग्स है सेम है यहाँ पे सेटिंग्स में, यानी कि लॉक्सिंग के, और बाहर भी यहाँ पे आपका ये डिक्रिप्टेड ही आता है रोम से। इन और यहाँ पे बात करें फिंगरप्रिंट के बारे में तो काफ़ी फास्ट है और जो फेस अनलॉक है इसका रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। तो सिक्योरिटी में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन आपका अच्छे तरीके से सारी चीज़ें काम कर रही हैं। एंड सिस्टम के अंदर जाते हैं तो फिर यहाँ पे भी वैसे कोई चेंज हुआ नहीं है। ये जो डिवाइस सेटिंग्स है पूरा सेम है, माई साउंड आंसर इसका काम कर रहा है, तो यहाँ कोई चेंज नहीं है। एंड टू टू स्कोर 2,27,000 मिला इसमें हमें, पिछले में जो है 2,24,000 था, यानी कोई फ़र्क नहीं पड़ा यहाँ पे। एंड सी पी यू थ्रोलेट यहाँ पे 93% मिला और उसका जो जीप स्कोर है मैक्स पे 1,32,000 है, एवरेज स्कोर 1,26,000 मिला है। पिछले में सी पी यू थ्रोलेट 90% था, उसका जो जीप स्कोर था मैक्स पे 1,32,000 था, एवरेज में 1,22,000 था। एंड गीकबेंच स्कोर यहाँ पे हमें सिंगल में 302 मिला और मल्टी स्कोर में 1143, पिछले में सिंगल स्कोर 300 था और मल्टी के अंदर 1139। तो जब भी सभी अगर आप देखोगे तो सिमिलर से ही है, कोई चेंज ऐसा नहीं हुआ यहाँ पे। एंड गेम स्पेस तो सेम ही रहेगा, यहाँ पे भी ऐसा कोई चेंज हुआ नहीं है। और ग्राफिक की बात करें तो ग्राफिक भी बिल्कुल सेम है, स्मूथ पे 90 प्लस तक, बैलेंस पे मीडियम तक, उसके आगे अनलॉक नहीं है। तो स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे हम यहाँ पे खेलेंगे क्योंकि 90 प्लस हमारे डिवाइस के लिए सपोर्ट नहीं करेगा। तो सेम ग्राफिक अनलॉक है। और पिछले में भी आपको बताया था कि इसके अंदर जो गेमिंग परफॉर्मेंस है, बाकी अभी लेटेस्ट Android 13 जो रोम है उनके मुकाबले अगर आप देखोगे तो इसका एफपीएस आपको थोड़ा ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाता है, ज़्यादा अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस इसके अंदर रहता है, जो कि अभी भी यहाँ पे है। कर्नल चेंज हो गया बट आपको परफॉर्मेंस ज़रूर यहाँ पे अच्छी देखने को मिल जाती है, ख़राब नहीं है। एनिमेशन भी इस रोम का काफ़ी अच्छा मिलता है। तो यहाँ पे गेमिंग के मामले में भी ज़रूर कहूँगा कि यहाँ पे गेमिंग भी आपको अच्छी मिल जाती है, ख़राब गेमिंग परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं है। और पिछले में भी अच्छी परफॉर्मेंस थे और अभी भी इसकी परफॉर्मेंस अच्छी बिल्कुल बरकरार है, कोई यहाँ पे डाउनग्रेड आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं हमें यहाँ पे रहने वाली छोटे मोटे जो चेंज थे वही अभी फिलहाल देखने को मिलते हैं। तो यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.